Good morning students, how are you all? बच्चों, हिंदी सब्जेक्ट के अंदर आज हम वर्कशीट रिवीजन करेंगे। वर्कशीट के अंदर आपको प्रश्न नंबर एक, स्वर पूर्ति कीजिए, वह कंप्लीट करना है, पूर्ण करना है। बच्चों, हमारे जो स्वर है अ, आ, ई ई, उ ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अम, अह। यहाँ पे जो भी ब्लैंक है उसमें कौन सा स्वर आएगा वो आपको लेखन करना है और स्वर की पूर्ति करनी है। प्रश्न नंबर दो, वर्ण जोड़कर शब्द बनाइए। यहाँ पे आपको क्या करना है बच्चों, आपको दो वर्ण दिए गए हैं, उसको जोड़ के आपको पूरा शब्द बनाना है। दो वर्ण, तीन वर्ण, ये सब मिला के आपको क्या करना है, शब्द बनाने हैं। चलो देखते हैं। फर्स्ट नंबर पे न प्लस ल बराबर नल, ब प्लस स बराबर बस, ज प्लस ल बराबर जल, फ प्लस ल बराबर फल। अब ये सारे हम लोगों ने दो वर्ण को जोड़कर शब्द बनाए हैं। आगे का तीन वर्ण है, जैसे अ प्लस ग प्लस र बराबर अगर। सिक्स नंबर पे तीन वर्ण है, म प्लस ग प्लस र, तीनों को मिला के पूरा शब्द बना है मगर। आगे सरपट, अच्छा उसको कैसे लेखन करेंगे तो स प्लस र प्लस प प्लस ट बराबर कौन सा शब्द बना है, सरपट। आगे ख प्लस ट प्लस प प्लस ट दिया हुआ है, कौन सा शब्द बना है बच्चों, खटपट।
अब आगे नाइन नंबर पे अ प्लस क्ष प्लस र, पूरा शब्द बना अक्षर। आगे अ प्लस म प्लस न, शब्द बना है अमन। वर्ण को जोड़कर शब्द बनाना आप सबको आ गया होगा। ओके, आगे बढ़ते हुए प्रश्न नंबर थ्री, सही उत्तर चुनकर रिक्त स्थान भरिए। रिक्त स्थान यानी फिलिंग द ब्लैंक्स आपको यहाँ पे करनी है, जिसके अंदर आपको ब्लैंक के बाजू में ये ब्रैकेट दिया हुआ है, जिसके अंदर दो शब्द है। जो सही उत्तर है उसको आपको चुनकर उस ब्लैंक के अंदर रख देना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर पे कुमकुम ब्लैंक धुन सुनाती है। कैसा ये धुन सुनाती है? ब्रैकेट में आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे मधुर और बेसुरा। तो कौन सा आंसर आएगा? मधुर। मैंने यहाँ पे रेड कलर से जो आंसर है वो दे दिए हैं। तो आपको क्या करने हैं? कुमकुम मधुर धुन सुनाती है। सेकंड नंबर पे बढ़िया ब्लैंक बनाती चिड़िया। क्या बनाती है चिड़िया? बढ़िया खिचड़ी बनाती चिड़िया। अब आगे थर्ड नंबर पे पुजारी की ब्लैंक गिरा दी। क्या गिरा दी थी पुजारी की? तो लुटिया। आपको ब्लैंक के अंदर क्या लिखना है? लुटिया। फोर नंबर पे ब्लैंक की मौसी का एक उपवन है। तो ब्रैकेट में आपको ऑप्शंस मिले हैं शोभा और मैना। तो कौन सा आंसर सही है बच्चों? तो शोभा की मौसी का एक उपवन है। फाइव नंबर पे तोता ब्लैंक पर बैठा था। तोता कहाँ पर बैठा था? ब्लैंक में क्या आंसर आएगा? तो डाल। तोता डाल पर बैठा था।
सिक्स नंबर पे कौवा ब्लैंक छीन कर ले गया। कौवा क्या छीन के ले गया था? तो रोटी। कौवा रोटी छीन कर ले गया। आगे सेवन नंबर की ब्लैंक है, काला काला ब्लैंक आया। काला काला क्या आया बच्चों? बादल। काला काला बादल आया। एट नंबर पे मीठा ब्लैंक गाती रानी। तो मीठा क्या गाती थी रानी? गाना। ओके, आगे बढ़ते हुए नाइन नंबर की ब्लैंक में ब्लैंक लाती चिड़िया, पानी या तिनका। तो क्या लाती है? तिनका। तिनका लाती चिड़िया। आगे लास्ट फिलिंग द ब्लैंक, फुदक फुदक कर ब्लैंक फिर आई। बिल्ली आई या चूहिया? कौन सा आंसर सही है? तो चूहिया। फुदक फुदक कर चूहिया आई। ओके, आगे प्रश्न नंबर चार, सुंदर अक्षरों में शब्द लेखन कीजिए। बच्चों यहाँ पे टेन दस आपको शब्द दिए हैं, आपको वैसे ही वैसे सामने वाली ब्लैंक में लेखन करना है। लेकिन कैसे करोगे? उस आप सब बढ़िया अक्षरों से लेखन करोगे, सुंदर अक्षरों से, सही जोड़नी देखोगे, सही मात्राएं लगाओगे और अपने सुंदर अक्षरों से लेखन करोगे। आगे प्रश्न नंबर फाइव, चित्र पहचान के शब्द से मिलाइए। ओके बच्चों, यहाँ पे चित्र दो और उसके सामने नाम अलग दिए हुए हैं, तो आपको क्या करना है? देखो, आपको चित्र को उसके नाम से जोड़ना है। आपको मैं दिखा दूँ।
देखो, यहाँ पे गुलाब है, उसको गुलाब के शब्द के साथ जोड़ दिया। जोकर का चित्र है तो जोकर शब्द से जोड़ा हुआ है। आगे औषधि है, औषधि को औषधि शब्द से जोड़ा गया। हाथी का चित्र है तो हाथी शब्द से जोड़ा हुआ है। आपको सही जोड़ मिलानी है तो आगे हम क्या करेंगे? पतंग का जो चित्र है तो पतंग शब्द से जोड़ो। ओखली है तो ओखली शब्द से जोड़ो। उल्लू का चित्र है तो उल्लू शब्द से जोड़ो। और अंगूर का चित्र है उसको अंगूर शब्द से जोड़ना है। लास्ट, ये कौन सा चित्र दिखाई दे रहा है? तो पहला चित्र है ईद का और दूसरा है सूरज का। तो आपको क्या करने हैं? सूरज को सूरज शब्द से जोड़ दो और ईद के चित्र को ईद शब्द से जोड़ो। ओके, आप लोगों को वर्कशीट समझ में आ गई होगी। घर पे आप सब प्रैक्टिस करना। Best of luck. Thank you for watching. Stay home, stay safe.